जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत हमारे इस खास कार्यक्रम में। आइए जानते हैं कर्क राशि मई माह का राशिफल। कर्क राशि वालों के लिए मई माह कैसा रहने वाला है, क्या आपकी योजना सफल होगी या नहीं होगी, पहले जानते विस्तार से आपका भविष्य में जो फेस्टिवल है उसमें क्या क्या पढ़ रहे हैं, कैसे कैसे मनाना है। पाँच मई को बुद्ध पूर्णिमा है, भगवान विष्णु की पूजा करें। और उन्नीस तारीख को वट सावित्री व्रत है, जो कन्या व्रत रहती है, वट की पूजा करती हैं। उसी दिन शनि जयंती है, शनि की भी पूजा होती है। और तीस तारीख गंगा दशहरा है, गंगा स्नान करें। और इकतीस तारीख को निर्जला एकादशी है, निर्जला एकादशी में भगवान विष्णु की पूजा करें और व्रत रहें। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा होते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत इमोशनल और बहुत ही सकारात्मक और बहुत अच्छे तरीके से समाज सेवा या काम करने की गति बहुत तेज तर्रार होती है अपने काम में। लेकिन होता क्या है कि जिसको ये मानते हैं, जिसको ये चाहते हैं, उससे इनको धोखा मिलता है। दूसरा, आपको पूरा अपना राज नहीं खोलना है, सारी चीज़ों को समझ लेना है, फिर आपको जवाब देना है। कोई आप स्कीम बनाते हैं काम करने के लिए, उसको आपको पहले नहीं बताना है, वो आपका काम नहीं होगा। अब मैं हेल्थ की बात करता हूँ तो आपके गले में दिक्कत बनी रहती है, उसके लिए आपको खान पान की विशेष ध्यान देना है। आप क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, उससे आपका लाभ मिलेगा। कुटुंब दोस्तों की यदि बात करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट वहाँ मिलेगा, जिससे आपको सपोर्ट मिलेगा और आपको कामना अच्छी रहेगी। भूमि भवन का आपके लिए संकेत दिखाई दे रहा है योग, आप इसमें क्रय विक्रय यानी आपको बेचना है तो बेच भी जाएगी, आप लेना भी चाहते हैं तो कहीं ना कहीं लेने का भी आपका योग बन रहा। लेकिन जो पढ़ाई आपने की उसका जो रिजल्ट का प्रभाव है या जो आपने कंपटीशन में बैठे उसका रिजल्ट है, उसमें भी आपको कहीं ना कहीं ये बहुत ही सकारात्मक तरीके से खुशखबरी मिलेगी, जिससे आपको संतुष्टि रहेगी। कोई भी आपकी यात्रा अचानक से होगी बुजुर्गों के द्वारा, जिससे आपको धन लाभ होगा। आपका कोई रुका हुआ काम विदेश का है या कहीं आपको धन आना है, वहाँ से भी आपका योग बनेगा। नौकरी का भी आपका की दिक्कत चल रही है तो नौकरी भी आपको नवीन योजना के हिसाब से आपकी बदलेगी, या आपने छोड़ दी है तो नई आपको नौकरी मिलेगी, उससे आपको लाभ होगा। यदि गवर्नमेंट सरकार का यदि हम बात करते हैं, इसमें कोई यदि आपका काम फंसा हुआ है, आप कराना चाहते हैं या आपने अप्लाई किया है, तो आपके मई में संभावना नहीं बन रही है, ये मई में नहीं होगा है तो अप्रैल में होगा है तो फिर कहीं ना कहीं जून में जा सकता है। मई में कुछ दिक्कतें आपको अचानक से सामना करना पड़ता है या सामने कुछ चीज़ें आएंगी, आपको उसमें समझ में आ जाएगा। मंगल शुक्र की जो युति है बारहवां, ऐसे में यदि आप किसी को प्रेम करते हैं, चाहते हैं, प्यार करते हैं, तो ऐसे में बड़े सावधानी से पेश आना है, प्रेम से पेश आना है, जिससे आपको लाभ मिलेगा। कभी-कभी कुछ चीज़ें आपके हाथ से निकल जाती हैं, बाद में आपको पछताना पड़ता है। तो आपका जो जीवन है, गृहस्थ जीवन है या आप गैर मतलब शादी से पहले का जीवन है, ऐसे व्यक्ति बहुत ही जीवन खुशहाल जीते हैं। लेकिन कभी-कभी कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो ना चाहते हुए भी वाणी से निकल जाती हैं जो कि आपको पछताना पड़ता है। जितना आप ईमानदारी से साफ बोलेंगे और जितना आप विश्वास किसी को दिलाएंगे उतना आपको बेनिफिट मिलेगा। आपके हेल्थ में दिक्कत रहती है, यदि आपका व्यापार नहीं चलता है तो उसके लिए ऐसा क्या उपाय करें। भगवान महाकाल शिव जी की आप पूजा करें। हर सोमवार को आपको पंचामृत का शिव जी पर लिंग पर लेप चढ़ाना है, मतलब दूध चढ़ाना है, मिक्स करके पंचामृत है, और आपको अपनी समस्या मन में उच्चारण करना है और जल चढ़ाना है। उसके बाद आपको एक साउथी देश का मोती होता है, उसको भी धारण कर सकते हैं, उससे भी आपको लाभ मिलेगा और आपको उससे कामयाबी मिलेगी। अभी आपके लिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप सोचते हैं फिर भी आपका काम नहीं होता है और दूसरे का हो जाता है। तो ऐसा भी आपके मन में प्रश्न आता है, सवाल उठता है, गुरुजी ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखिए, इसके लिए आपको अपने बारीकी से देखने के लिए, गहराई में जाने के लिए आपको जन्म समय डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा। उससे आपका पूरा कुंडली का विश्लेषण होगा, विवेचन होगा, उसमें आपको सारी चीज़ की प्राप्ति होगी कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है और किस तरीके से आपको ये हानि हो रही है। जीवन में कभी भी आप हार ना मानें। जीवन में आप अपने रंग में रंग के चलें और जो आपकी इच्छा हो आप काम करें, तो समझना कि आपके जीवन में कुछ अच्छी चीज़ें आपको प्राप्त होगी। किसी के हट या किसी की बातों में भी आप कोई डिसीजन ले लेते हैं तो उससे आपको हानि होती है, जिससे आपको नुकसान होता है। तो कभी भी अपने लाइफ में इतना अच्छा काम करें कि जितने करने से आपको उसका लाभ मिले और अगले व्यक्ति का वो लाभ मिले, और अपने जो गुप्त चीज़ें आप रखते हो मन में उसको आपको रखना है, शेयर नहीं करना है। यदि आप शेयर करते हैं तो चीज़ें आपके हाथ से चली जाती है, वो काम आपका कभी नहीं होता है। तो आपको इसको ध्यान रखना है। तो कोई भी आप काम करते हैं व्यापार का, उसमें आपको पहले कुंडली को दिखाना है, तब आपको कोई काम करना है। हम आपको बताएंगे कैसे कैसे आपको क्या लाभ मिलेगा। जय माता दी।
आप आचार्य पंडित राम अवतार मिश्रा से विविध प्लेटफॉर्म के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। यूट्यूब चैनल है Vaidik Jyotish Sansthan, Facebook ID Vaidik Jyotish Sansthan, WhatsApp number है nine six five zero nine two five seven one six. हमारी वेबसाइट है W W dot astro Vaidik dot com. हमारी मेल आईडी है Vaidik Jyotish Sansthan fifteen at the rate Gmail dot com.